चुनाव का समय है, आप सब यहाँ पे बैठे हैं, मेरी बातें सुन रहे हैं। कल किसी और पार्टी का नेता आएगा, आपके सामने खूब बातें करेगा और आप उसकी भी बात सुनेंगे। मैंने देखा है कि भाजपा के जितने भी नेता आते हैं वो आपकी समस्याओं की बात नहीं करते, वो आपको ये नहीं बताते कि आपका विकास कैसे होगा, वो आपको ये नहीं कहते कि किस तरह से आपको आगे बढ़ाने की उन्होंने योजना बनाई है। युवा बेरोजगार घूम रहा है, मेरी बहनें महंगाई से जूझ रही हैं, किसान की कमर तोड़ी जा रही है, छोटे व्यापारी रो रहे हैं कि उनका बिजनेस कम हो रहा है, बंद होने को जा रहा है, कॉन्ट्रैक्टर, किसान आत्महत्या कर रहे हैं। लेकिन भाजपा के नेता आपके सामने आकर पुरानी बातें उठा रहे हैं, फिजूल की बातें कर रहे हैं, आपकी बात नहीं कर रहे हैं। मैं आपसे आग्रह करती हूं, अपनी ही भलाई के लिए आप इस बात को अच्छी तरह से समझ लें कि चुनाव में आपकी बात होनी चाहिए, आपकी समस्याओं को हल करने की बात होनी चाहिए। मैं भाजपा, उनके प्रधानमंत्री, उनके तमाम मंत्री और उनके सारे नेताओं से चुनौती देती हूं, एक चुनाव किसी भी प्रदेश में एक चुनाव वो जनता के मुद्दों पर लड़के दिखाएं। एक ऐसा चुनाव लड़ें जिसमें ना वो अतीत की बातें करें, ना वो जनता को लड़ाने की बातें करें, ना वो आतंकवाद की बातें करें, ना वो ऐसी बातें करें जिससे जनता के लिए कोई समस्या नहीं है। जनता की जो समस्याएं हैं वो है महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी, हर रोज सुबह उठकर ये न जानना कि अगला दिन कैसे आएगा, ये है समस्याएं। और जो आतंकवाद की समस्या है जिसके बारे में ये बार बार बोल रहे हैं, वो एक बड़ी समस्या है जिसके हल के लिए सब लोग काम करते हैं। लेकिन Karnataka के चुनाव में आकर ऐसी बातें उठाने का क्या मतलब है? Karnataka में इन्होंने सरकार चलाई है 3.5 सालों से, मुंह दिखाने लायक नहीं है आपके सामने, आपके सामने बोल नहीं सकते क्योंकि जानते हैं कि आपकी समस्याएं बढ़ गई है, कम नहीं हुई। उनसे आप जवाब मांगिए, आप जनता हैं, आप ही में शक्ति है, आप जवाब मांगिए। आज वो कुछ भी कर लें, यहाँ बदलाव की हवा चल गई है, यहाँ बदलाव आएगा, आप बदलाव लाएंगे। और मैं आपसे एक चीज मांगती हूँ कि जब बदलाव लाएंगे तो ठोस तरीके से लाइए, Congress को भारी बहुमत से जिताइए, ताकि यहाँ पे आपकी एक ऐसी सरकार बने जो आपके लिए समर्पित हो।